Hello guys, my name is Vishal and you are watching Engineering Notes. तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं domain, जो कि हमारी सीरीज चल रही है website building की, उसमें ये जो है सेकंड पार्ट है domain का। ओके, सो इस वीडियो में हम देखेंगे what is domain, what is domain name, right, हमें ये कहाँ से परचेस करना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये हमें फ्री में कहाँ से मिलेगा। जबकि हमें प्रैक्टिस करनी है सिर्फ, तो हमें free domain name से ही हम जो है काम चलाएंगे, ऑब्वियसली नहीं जाएंगे यहाँ पे प्रीमियम domain नेम के लिए। ओके, सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में, देखते हैं आखिर ये domain नेम होता क्या है। ओके, सो ये जो है domain नेम, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है because domain name और hosting से ही हम एक वेबसाइट बिल्ड करते हैं। So start with domain name. Okay, so first is today's agenda is what is domain, right, what is domain, how to choose domain, उसके बाद में where to buy and free domain for practice. Okay, सबसे important free domain for practice, because मुझे लगता है जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो बिगिनर है, सो उनको free domain की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, सो ये है हमारी next slide. Okay, what is domain name. Okay, तो मैं इसके एग्जांपल के साथ बताता हूँ, एक नॉर्मल एग्जांपल। एक मुझे शॉप ओपन करनी है, ओके, ऑफलाइन not online, ठीक है। एक मुझे जगह चाहिए, प्लॉट चाहिए, तो मैं कहाँ से लूँगा, ये अर्थ है, राइट, अपनी पूरी अर्थ है। यहाँ पे मुझे कुछ तो भी लोकेशन डिसाइड करनी पड़ेगी कि यहाँ पे मेरी जो है एक ये चाहिए, राइट, क्या प्लॉट चाहिए मुझे, यहाँ पे मैं मेरी दुकान बनाऊंगा, राइट। सो उसके लिए लोकेशन की ज़रूरत गिरेगी। लोकेशन जो रहते हैं हमारी नॉर्मल लोकेशन अगर कही जाए तो कुछ तो भी कॉलोनी रहती, कोई तो भी रोड रहता है नियर अबाउट, उसके बाद में तालुका और उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट। तो ये जो है इसको बोलते हैं लोकेशन। ओके, उसके बाद में हम क्या करते हैं, वो प्लॉट हमें खरीद के लेना है तो किसी ना किसी का होगा, तो हम उसको है वहाँ से जो है बाय करते हैं एक सेलर के पास से। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक डील करनी पड़ेगी, राइट। तो प्लॉट लेने के लिए हम एक सेलर के पास जाएंगे, राइट। तो सेलर के पास जाने के बाद हमें जो है वो प्लॉट कुछ तो भी रुपीज़ पे मिलेगा। ओके, सो हम उसको बाय कर लेंगे और हमारी डील फाइनल हो जाएंगी। उसके बाद जो है हमारी लोकेशन जो है हमारे नाम होने के बाद, कुछ रजिस्ट्रेशन करने के बाद हम वहाँ पे शॉप जो है खड़ी कर सकते हैं, राइट। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि ये अर्थ मतलब वेब, ओके, वेब और लोकेशन चाहिए हमें अर्थ पे कोई तो भी, उसको बोलते हैं साइट। ओके, तो वेब साइट, उसके बाद वेब पे साइट लेने के लिए हमें कहीं तो भी जाना पड़ेगा, तो हम गूगल के पास जाएंगे और जो है उसको साइट मांगेंगे, प्लॉट मांगेंगे, राइट। उसके बाद वहाँ पे उनको क्या है कि वो जो सेलर है वो हमें सेल करेगा, बट वो ऑन रेंट देगा। ओके, जब हम कई शॉप लेने जाते हैं तो कई जगह पे हमें जो प्लॉट रहता है वो एक तो भाड़े पे मिलता है, ओके, ऑन रेंट, और हम जो है इसको डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। Okay, now in this case we have to buy the website. Okay, जो वेबसाइट या जो लोकेशन है वो जो हमें है यहाँ पे बाय करनी है, but on rent. Okay, rent के कुछ पैसे देने पड़ेंगे, तो रेंटली हम एक साल के लिए ले सकते हैं, दो साल के लिए ले सकते हैं, दस साल की, पाँच साल के लिए ले सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे हमें उनको रेंट देना पड़ेगा, बट वो हमेशा के लिए हमारी वेबसाइट नहीं हो सकती है, राइट, because वो गूगल ने क्रिएट करी है, इसीलिए क्रिएट करे हैं क्योंकि वेबसाइट जो है कुछ दिनों के बाद किसी की बंद गिरी तो वो नेक्स्ट यूज़ में होती है। ओके, तो और वैसे भी वेबसाइट की जो प्राइसेस है हर डे मतलब डेली बेसिस पे जो है वो इंक्रीज़ हो रही है, इसलिए जो है वो प्रॉफिट बनाने के लिए वो कभी बेचते नहीं है। ओके, साइट तो हमें वो रेंट पे लेनी पड़ती है। ओके, सो लास्टली हम उसको बाय करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के बाद और हमारी डील हो जाएंगी, मतलब वो वेबसाइट हमारे नाम पे हो जाएंगी कुछ तो भी साल के लिए, राइट। सो यहाँ पे सिर्फ जब हमें पेड लेनी पड़ेगी तभी हमें पैसे पे करने हैं, बाकी आप फ्री में प्रैक्टिस के लिए जो है गूगल की जो है blogger करके जो वेबसाइट है या जो hosting है वो आप ले सकते हैं without any cost. Okay, so हम प्रैक्टिस उस पर ही करने वाले हैं। ओके, तो अब जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, right. So how to choose domain name, right. Domain name हमें चूज़ करना है। ओके, सो Domain नेम मतलब मैंने बताया आपको जो आपकी जो एड्रेस रहेगा। ओके, अगर आपको लोगों को आना है आपकी शॉप पे तो उनको कुछ एड्रेस देना पड़ेगा। वैसे यहाँ पे जो है ऑनलाइन का भी एड्रेस रहता है, उसको हम वेबसाइट या हम उसको बोलते हैं वेब एड्रेस। ओके, सो वो है वो कैसे चूज़ करना है, राइट। सो, जैसे आप देख सकते हैं engineering notes dot co, engineering notes, okay, ये मैंने स्टार्ट किया था because मेरे को हैंड रिटन नोट्स लिखने का जो है एक हॉबी थी मेरी और मुझे लगता था कि मैं लोगों के साथ शेयर कर सकता हूँ, इसलिए मैंने इंजीनियरिंग नोट्स करके जो है domain परचेस किया था। ओके, सो आप जो है आपकी हॉबी देख के या आपके जो यूज़ है, आपको बिजनेस के लिए चाहिए, आपको कॉमर्स के लिए चाहिए, इस कॉमर्स स्टोर्स के लिए चाहिए, तो आप जो है यहाँ पे बाय कर सकते हो। जैसे मैंने आपको अगर लास्ट वीडियो में आपको याद होगा तो एक ई कॉमर्स वेबसाइट दिखाई थी वाचन डॉट कॉम करके। सो वाचन मीन्स रीडिंग, और मराठी बुक बेचते हैं, इसलिए उन्होंने वाचन डॉट कॉम करके domain परचेस किया। Okay, so why you want to build your website, this is first point कि आपको आपकी वेबसाइट क्यों बिल्ड करनी है। जैसे मैंने बोला मुझे नोट्स शेयर करने की थी और मेरा जो बैकग्राउंड है वो इंजीनियरिंग का है, इसलिए मैंने इंजीनियरिंग नोट्स लिया। उनको जो है बुक बेचनी थी इसलिए उन्होंने वाचन डॉट कॉम लिया। ऐसा ज़रूरी नहीं है आप फैंसी नाम भी ले सकते हैं, बट अभी फैंसी नाम जो है मतलब उतने अवेलेबल नहीं है प्रीमियम domain में 10-10 लाख के। ओके, मैं आपको बता देता हूँ कि इंजीनियरिंग नोट्स डॉट कॉम जो वेबसाइट है, वेब एड्रेस है, ये डॉट कॉम डॉट को, ये आपको जो है आपको लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे डॉट कॉम और डॉट को और बाकी जो dot dot net, dot co, dot in, ये जो चीज़ें हैं ये सब आपको वेबसाइट में मिल जाएंगी। और इस पर एक स्पेशल वीडियो भी आने वाला है तो आप वो ज़रूर देखें। Okay, so why you want to build your website. Okay, तो यहाँ पे थे हम कि आ, हमें जो है हमारे जो हमारा मेन मोटो है उसके अकॉर्डिंग उसका नाम जो है हम ले सकते हैं, फैंसी नेम ले सकते हैं, अगर आप लकी हो तो आपको मिल जाएगा। Okay, so engineering notes dot com ये जो वेबसाइट है ये 95,000 डॉलर में मिलती थी, बट हमने जब उनका उस पर रिसर्च किया तो हमें मिला कि इंजीनियरिंग नोट्स डॉट को जो वेबसाइट है वो 1.50 डॉलर इसको अवेलेबल थी। ओके, मैंने एक साल पहले ये वेबसाइट मैंने ली थी ये seven two thousand twenty twenty. Okay, so seven twenty twenty को ये वेबसाइट जब मैंने ली थी तो इसका कॉस्ट मुझे गिरा था नाइन्टी एट रुपीज़। ओके, सिर्फ नाइन्टी एट रुपीज़ पर ईयर। अभी उसकी कॉस्ट नियर अबाउट थ्री थाउजेंड के आसपास है, तो एक साल में उसके जो प्राइस है वो बढ़ गई है। ओके, सो 95,000 जो है वो .com domain का प्राइस था और 1.5 डॉलर जो है वो इंजीनियरिंग नोट्स डॉट को का जो है प्राइस था। ओके, सो यहाँ पे अब मैं आपको ये भी चीज़ बताऊंगा कि आपको कैसे domain जो है परचेस करना है। Okay, so what is your niche. Okay, जो नीश है, जैसे मैंने बोला उनकी ई कॉमर्स वेबसाइट थी हमारी, जो उसके बाद में हमारी जो है हमारी नोट्स की एक वेबसाइट थी, तो हमारी नीश, नीश यानी कि क्या एक टॉपिक, राइट। अगर हम स्पोर्ट्स में जाते हैं तो cricket is a niche. Okay, अगर हम फिटनेस पे जाते हैं तो मेंस फिटनेस या उसमें जो आ, हम प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं फिटनेस के लिए, तो फिटनेस प्रोडक्ट्स ये एक नीश हो गई। ओके, सो डिफरेंट डिफरेंट जो है नीश हो सकती है। किसी की वेब डिज़ाइनिंग हो सकती है नीश, किसी की जो है जावा डेवलपर नीश हो सकती है। नीश मतलब कोई भी टॉपिक जिस पे हम वर्क करते हैं, जिसका कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं। ओके, सो आप कंटेंट राइटिंग के एरिया में गए तो आपको नीश ये वर्ड बहुत जो है सुनाई देगा। Okay, niche word, okay, niche is a most important because कोई भी बिजनेस नीश पे चलता है। ओके, विदाउट नीश वो कुछ भी नहीं कर सकता, राइट। उसके बाद में हम बात करेंगे योर बजट, राइट। जो भी मैंने अभी एक्सप्लेन किया था 95,000 इज अ बजट। अगर कोई बायजूस अनअकैडमी जैसी बड़ी अगर लर्निंग ये होती थी, लर्निंग अकेडमी होती थी, ओके, या उनका बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन होता था, वो 95,000 का प्रीमियम domain परचेस कर लेते थे। बट हम बिगिनर हैं, हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करना चाहते हैं, तो हम 1.5 डॉलर में जो इंजीनियरिंग नोट्स डॉट को है उसके ले जाएंगे। ओके, सो यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहती है। ऑब्वियसली .com .co से ज़्यादा फ़र्क नहीं गिरता है। और लास्टली आप कौन सा कंटेंट, कैसा कंटेंट और कैसे प्रोडक्ट देते हैं इस पर डिपेंड रहता है। बट जो .com है वो एक ग्लोबल domain है, राइट। अभी हालांकि डॉट को भी एक ग्लोबल domain हो चुका है, सो हम डॉट को के लिए भी जा सकते हैं, इसलिए डॉट को का जो प्राइस है वो बढ़ के थ्री थाउजेंड हो गया है। एक्चुअली .com का आप अगर एक आधा domain लेते हैं तो वो 600 के आसपास गिरता है, और अगर आप डॉट को का लेते हैं तो उससे ज़्यादा भी गिरता है। और डिपेंड अपॉन कि आप प्रीमियम hosting के लिए, प्रीमियम domain के लिए जा रहे हैं या कोई नॉर्मल, जैसे कि मेरा नाम है विशाल खोले डॉट कॉम, तो ये जो है आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा 600 के लिए। बट आप जैसे एक आधा इंजीनियरिंग डॉट कॉम के लिए गए सपोज, ये तो अवेलेबल नहीं है बट इंजीनियरिंग डॉट कॉम है सपोज है, तो वो आपको 10 लाख 20 लाख के आसपास मिलेगी। ओके, बट हमें कोई ज़रूरत नहीं है इतनी फैंसीज की, because we have to build first, मतलब we have to build brand first. Okay, हमारा जो ब्रांड है हमें पहले बिल्ड करना है, उसके बाद में उसकी जो है वैल्यू गिरेगी। ओके, सो हम जाते हैं नेक्स्ट जो हमारी स्लाइड है उस पर। ओके, Where to buy the domain okay so हमें domain कहाँ बाय करना है? तो जैसे मैंने बोला आपके पास गूगल ऑप्शन है ओके बट गूगल का प्रॉब्लम ये है कि गूगल domain तो प्रोवाइड करता है बट उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। आपको स्टार्टिंग में उसकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास जो है वो एक domain परचेस करने के लिए उतने पैसे देने पड़ेंगे ओके सो, मैं नहीं चाहता हूँ कि आप ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ उनको दे राइट because twenty five hundred rupees आप उनको दे के क्या करेंगे गूगल को? उसके पास उससे अच्छा है हमारे पास बहुत ज़्यादा ऑफर्स है। हम होस्टिंगर को जा सकते हैं गो डैडी को जा सकते हैं नेमचीप बिग रॉक और क्रेजी डोमेन नेम्स के लिए जा सकते हैं ओके तो ये जो है ये क्या करते हैं कि हमें जो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का जो domain है वो हमें six hundred three hundred nine hundred thousand ये डिस्काउंट करके हमें प्रोवाइड करता है। तो क्यों करता है ये भी चीज़ बताता हूँ मैं। बिकॉज़ अगर आप Hostinger GoDaddy Namecheap Big Rock Crazy Domains के पास से अगर कोई domain नेम लेते हो ओके domain नेम अगर परचेस करते हो तो उनको लगता है कि आ, उनका जो डेटा हुए है एनालिसिस है वो ऐसा कहता है कि अगर टेन लोगों ने दस लोगों ने अगर उनसे कोई परचेस किया domain तो उसमें से फाइव टू सिक्स लोग जो है वो उनके ही hosting परचेस करते हैं और hosting के प्लान के पैसे बहुत होते हैं राइट सो सपोज़ अगर कोई आपको domain नेम लेता है आपसे और आप जो है ट्वेंटी फाइव का उनको फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड में देते हैं बट वो उतने ही आपको इसमें इन्वेस्ट करता है, आपकी hosting परचेस करता है और इसके वजह से वो इतना हमें डिस्काउंट देती है ओके तो Hostinger GoDaddy Namecheap Big Rock Crazy Domains dot com so ये कुछ साइट्स हैं जो domain नेम भी जो है हमें सेल करती है, उसके साथ साथ hosting भी प्रोवाइड करती है ओके सो इसमें से बेस्ट मैं आपको अगर बताना चाहूँ तो आप जो जा सकते हो होस्टिंगर और गोडैडी बहुत ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। मैंने जो है गोडैडी और होस्टिंगर से ही जितने domain से अभी तक परचेस किए हैं, उसके साथ साथ जिस कंपनी के साथ मैं काम करता हूँ वो भी मैक्सिमम जो है domain जो है होस्टिंगर से ही लेते हैं और वो होस्ट भी इससे करते हैं राइट होस्टिंगर से करते हैं। यहाँ पे नाम ही उसका होस्टिंगर होस्टिंगर अभी नंबर वन चल रही है hosting के मामले में, बहुत कम जो है इसकी प्राइसेस है ओके ये प्रमोशन नहीं है जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ ओके तो ये जो है हमारा सबसे फेवरेट सेक्शन हो सकता है बिकॉज यहाँ पे हम सीखने वाले हैं how to create domain name for practice okay वो भी free right free domain name for practice कौन प्रोवाइड करता है? गूगल गूगल का जो है एक टूल है राइट उसका नाम है blogger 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 प्रोवाइड करता है free domain और उसके साथ साथ hosting ओके सो आपको बता दूं हमारी जो पहली वेबसाइट है Engineering Notes dot co वो हमने नाइन्टी एट रुपीज़ में ली थी और यहाँ से ही हमने स्टार्ट किया था फ्री hosting के साथ। लोगों को पता नहीं है कि फ्री hosting भी कुछ होता है, राइट। मैक्सिमम लोग जो है इन्वेस्ट कर देते हैं और उसके बाद उनको पता चलता है कि फ्री hosting करके भी कुछ चीज़ होती है। नाइन्टी एट रुपीज़ में हमने स्टार्ट किया, नाइन्टी एट रुपीज़ में हमने उसको भी एडसेंस अप्रूव किया। एडसेंस जो कि हम एड्स लगाते हैं मनी अर्निंग के लिए, ओके। सो ये जो है हमने फ्री में किया सिर्फ नाइन्टी एट रुपीज़ इन्वेस्ट करके, ओके। सो मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा कि how to create our domain name और हम वहाँ से फ्री hosting कैसे ले सकते हैं, राइट। सो यहाँ पे कुछ स्टेप्स हैं, okay, steps to register blogger, okay. But ये स्टेप जो है हम प्रैक्टिकल में देखेंगे अभी, ओके। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें गूगल डॉट कॉम पे जाना है, वहाँ पे हमें ईमेल से लॉगिन करना है। उसके बाद में हमें एक प्यारा सा नाम जो है हमारे वेबसाइट के लिए चूज़ करना है। उसके बाद में हम यूआरएल जो है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में एक कंफर्म डिस्प्ले नेम, मतलब हमारे वेबसाइट पे जो नेम है वो हमें दिखाना है, तो वो कौन सा होना चाहिए उसको हमें कंफर्म करना है। और उसके बाद में हमें हमारी वेबसाइट मिल जाएंगी in simple steps, okay. So I hope ये चीज़ आपको समझ में आई होंगी। अब हम जाते हैं प्रैक्टिकल की तरफ, राइट।